विपक्षी गठबंधन इंडिया के सांसद डेलीगेशन मणिपुर गया है और वहां पर जमीनी हालात का जायजा लेगा। हमारे साथ बीजेपी सांसद मनोज तिवारी हैं। क्या आपकी प्रतिक्रिया है इस पर?
देखिए, हमारी प्रतिक्रिया तो यही रहेगी कि इस समय इस सियासी पर्यटन की आवश्यकता नहीं है। हमने देखा वो लोग जा रहे हैं एयरपोर्ट से फोटो डालते हैं। आप ये मणिपुर की जो समस्या है, जो इस समय कंट्रोल है, नियंत्रण में है, उसको क्यों भड़काने की नीयत रखते हैं? तो ऐसे में मैं ये मानता हूँ ये जाने की आज़ादी है, आप जाइए, लेकिन मणिपुर की समस्या को शांत करने की कोशिश करिए, न कि अपने सियासी पर्यटन में उसमें घी में, आग में घी डालने का काम न करें। ऐसा मेरा निवेदन।
विपक्ष के इस डेलीगेशन का कहना है कि वहाँ के लोगों को ये लगे कि विपक्ष के जो सांसद हैं, विपक्ष के जो लोग हैं, वो मजबूती के साथ उनके साथ खड़े हैं, उनके दुख दर्द में खड़े हैं, क्योंकि सत्ता पक्ष के लोग उनका दुख दर्द बटाने के लिए नहीं जा रहे हैं।
देखिए, अगर मैं, मुझे इस बात में बहुत शंका है कि विपक्ष मणिपुर की समस्या के दुख दर्द में खड़ा है। अगर ये खड़े होते ना तो आज कितने दिनों से गृह मंत्री जी कह रहे हैं मणिपुर पे चर्चा करते हैं, ये चर्चा से भाग जाते हैं, ये ऊट पटांग बातें करते हैं और आज वो सियासी पर्यटन में जा रहे हैं। गृह मंत्री जी तो जब वहां समस्या थी तभी तीन दिन का प्रवास करके आए हैं। अमित शाह जी वहां तीन दिन के प्रवास पे रहे और ऐसी स्थिति में जब प्रधानमंत्री जी स्वयं उनका स्टेटमेंट आया है, सख्त भी आया, पीड़ा के साथ आया और अब यहाँ की स्थिति मणिपुर की नियंत्रण में है। ऐसे में आज मुझे नहीं लगता कि इनकी नीयत कहीं से इस मणिपुर की स्थिति को शांत करने की है।
अधीर रंजन चौधरी जी का कहना है कि हम अपनी रिपोर्ट ला करके और ये डेलीगेशन संसद में रखेगा, सरकार को देगा और ये मांग करेगा कि प्रधानमंत्री सदन में आकर के इस पर बयान दें, जो कि बयान अभी तक प्रधानमंत्री ने नहीं दिया है।
नहीं, प्रधानमंत्री जी ने तो बयान दिया है।
सदन के अंदर की बात करें,
सदन के अंदर बयान देने की जो बात है वो गृह मंत्री की है। इन लोगों से जरा पूछिए कि 93 में जब साढ़े सात सौ लोग मणिपुर में जान गई थी, उनकी मरे थे, इससे भयानक घटना घटी थी, तब आपके प्रधानमंत्री ने बयान क्यों नहीं दिया? तब आपके गृह मंत्री ने भी नहीं दिया। तब तो आपके गृह राज्य मंत्री राजेश पायलट जी थे, उन्होंने सिर्फ वहां की यात्रा की और बात करी। तो ये जो आज के विपक्ष का जो डबल स्टैंडर्ड है वो दिखता है। गृह मंत्री जी बार बार कह रहे हैं मैं कितनी भी लंबी चर्चा के लिए तैयार हूं, आप चर्चा क्यों नहीं कर रहे हैं? क्योंकि चर्चा से इसलिए भाग रहे हैं कि मणिपुर की समस्या की जड़ में यही लोग हैं जो आज सियासी पर्यटन पे गए हैं।
जो रिपोर्ट सदन में रखी जाएगी, क्या आप लोग उसको गंभीरता से लेंगे?
भाई सदन में रिपोर्ट वो लेके आए हैं, जब चर्चा होगी तो अपनी बात बताएंगे। गृह मंत्री जी तो बार बार कितनी जोर शोर से कह रहे हैं कि भाई आप चर्चा करो, लेकिन वो चर्चा ही नहीं करते हैं। अब चलो आप जाओ, वहां से आकर के जब चर्चा होगी तो बातें बताइए, स्वागत है उसका।
Ravikant, ABP news, Delhi.